हलो दोस्तों जय माकाल मैं आपका दोस्चंदर शेकर सुन्डे टू इंफिनेटी चैनल में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करें शेर करें और एसी इंट्रेस्टिंग ट्रिक पाने के लिए सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाए जिससे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके दोस्तों वीडियो पूरा जरूर देखें जिससे आगे आने वाले राजस्तान के जितने भी एक्जाम है, पटवारी हुआ, वन पाल, वनरक्षक, हाई कोट, राजस्तान SSI, राजस्तान पुलिस, जितने आएंगी जिसमें राजस्तान जी के आएगी, तो कनपरम है कि उनमें आपको ये बहुत help मिलेगी दोस्तों. त्राइ करके देख लेना आपको पता चल जाएगा तो शुरू करते हैं जो आज का टोपिक है मिट्टियां परदेश की जो मिट्टियों हैं उनके कणों के आदार पर कौन-कौन से भागों में बाटे गई है अमली है सारी है इनके आदार पर कौन-कौन से भागों में बाटे दोस्तों 20% बंजर भूमी तो है राजस्तान में कहां देश की 20% भूमी राजस्तान में और मिट्टी में जो उपस्ती सब्जी उपजाओ तत्तों वह कौन सा है तो दोस्तों वह हूमस और वह कैसे बनता है तो वनस्पती के सड़े गले अवसेस होते हैं दोस्तों उनसे बनता है तो उपजाव तक तो हुमस होता है और वनस्पती के सड़े गले अवसेसों से बनता है हुमस हो गया आसान है नेक्स्ट है दोस्तों अगली बात है अपनी कि रास्तान में जो मिट्टी में जो नाइट्रोजन और फास्पोर्स की कमी होती है कि क्या क्या किस कि कमी होती है रा मिट्टी का पर्दद तो यह करश का सही रोग कहलाता है दोस्तों अब हम इसके बारे में और पढ़ लेते कि राश्ट्री जो करशी आयोग सबस्क्राइब तो ने राष्टरे करसी आयोगने राष्ट्रे करसी आयोगने दोस्तों राजस्तान के 12 उड़ों को मरश्वत्ली जिले माने गए और दोस्तों जो हमारे मरूविकास कारिक्रम जलाने जा रहा है उसमें दोस्तों 16 जी ले बागिदर कितने जेले माइडारे और और इसके बारे में मिट्टी के बारे बारे बजाता हूं आपको मैं कि जो पसीमी राजस्तान है पसीमी राजस्तान में जो खेतों में जो भूमिगत जलाकरांती को क्या बोलते हैं यह क्यूशन है दोस्तों आया हुआ है कि पसीमी राजस्तान में खेतों में भूमिगत जलाकरांती को क्या कहते हैं तो उसे कहते हैं दोस्तों सेम की समश्या क्या कह ब्रपजांब्ध दौस्तों घ्राव तुन संथ से कम होती ए morning वह थी ये तो आधिकता होती याद रखना हिचीजे बौत इसका समयदान के एक तो समाधान आई काははण फोरस और होता है जस्ते का चुर्ण और थीसरी मिट्टी है दोस्तों जिसका PSA से अधिक होता है वो होती है लवनी या सारी मिट्टी जिसे उसर मिट्टी भी बोलते हैं तीनों नाम याद रखने हैं दोस्तों तो वह सोडियम कार्बोनेट के अधिकता होती है इस मिट्टी में जो सारी मिट्टी होती है उसमें तो इसका समा उनके बारे में उनको हम देखो जलोड मिट्टी के बारे में बताऊंगा पहले में आपको कि जलोड मिट्टी कैसी मिट्टी के कणन तो दोस्तों जलोड मिट्टी की बात करते हैं तो जलोड मिट्टी एक मद्यमाकार के कानन कैसी मिट्टी है मद्यमाकार की तो इसकी ट्रिक ह इस उपनाम कई बार पूछ लेते हैं कि इनकी उपनाम बताईए या कोई क्यूशन दे दिया कि आपको बतादे कि विश्व में या मिट्टी विश्व की सबसे उपजाओ मिट्टी कौन सी है ओप्सन मिल जाए आपको कचारी कपासी अमली है या भूरी मिट्टी तो आप क्या जवाब दोगे दोस्तों आपको पता है कि सबसे उपजाओ मिट्टी जलोड मिट्टी है लेकिन अब आपको जो उपनाम दे रखे हैं उसमें आपको पता नहीं है तो आप क्या करोगे हिट् trick तो trick मैं आपको बता होगा कि trick में उपनाम कैसे करेकर से याद रखते हैं तो इसकी trick आह कि जलका एक ौसे का एक लोगों क्दों क्या है जलका एक दो खाद वाजल से याद रखना दोस्तों जलोड मिट्टी है से याद रखना il एक से आपको एक चीज इहाद रकना है कचारी कौनसी कहारी दोस्तों युजरूर याद रखना तो यह हो गई जलोड मिटी चलोड़ मृटी के बारे में मैं Incredạo को बता दिया है काली मिट्टी के बारे में बताता हूं मैं आपको कि काली मिट्टी के बारे में क्या है काली मिट्टी की जो उपनाम है उसको बारे में कि अत्यंत बारिक कणों होते हैं कैसे होते हैं अत्यंत बारिक कणों होते हैं ठीक है और अत्यंत बारिक कणों को क्या कहते हैं चीका क्या क रोजन पाया जाता है इसमें ठीक है ठीक है अब आपको बताऊंगे में इसकी उपनाम कौन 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 से काले मिट्टी के सब्सक्राइब डॉल्ट चिकना खना काली का पास रोल्ट जिकना और गयानीघ अपनी मिठ्टी दोस्तां आप वो राज्टान में सबसे ज़्यादा मात्रा इसी की मिट्टी की है तो वो कौन इसकी ट्रिक क्या है रेतिली मिट्टी एत्यन्त मोटे कण होते हैं दोस्तों बालो बुलोई रेतिली लवनी अमली एरिडो यह सब इसके उपनाम है ठीक है और राज्जी में सरवादिक राद दालें गौवार सरवादिक इस् यह चीजे पैदा होती है ठीक है अम मैं आपको बताऊँगा की ट्रिक है इसकी दोस्तों एयरी बाबुल रेद अमल्य लवना क्या है एयरी बाबुल रेत अमल्य लवना यह है तो एसे याद रखना एड़िडु सोल बास से याद कर सकते हो तो यह है दोस्तों आपकी अमली मिट्टी शारी मिट्टी सब के बारे में ने बता दिया है तो दोस्तों ऐसे ही ट्रिक पाने के लिए सस्क्राइब करें बेल आइकन को जरूर दबाएं और पहले वाले वीडियो जरूर देख ले दोस्तों आपको बहुत हैल्प मिल रहें और आगे बढ़ते रहें धन्यवाद आप सभी का फिर मिलते हैं एक नई वेडियो के साथ